हेलो बच्चों, आज हम करेंगे क्लास थर्ड का हिंदी का चैप्टर नंबर फोर्टीन, सबसे अच्छा पेड़। ये आपकी rimjhim की पाठ्य पुस्तक का चौथा चैप्टर है, जिसका नाम है सबसे अच्छा पेड़। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो तीन भाई थे। एक दिन सुबह के समय तीनों नए घरों की तलाश में निकल पड़े। तो तीन भाई थे, वो सुबह सुबह निकले थे नए घरों की तलाश में, उन्हें नए घर चाहिए थे। गरम गरम धूप में वे सड़क पर चलते चले गए। थोड़ी देर में आम का एक बड़ा पेड़ आया। उसके नीचे ठंडी छाह थी। तीनों भाई उसके नीचे आराम करने लगे। तो गरम गरम धूप में चलते चलते जब उन्हें आम का पेड़ दिखाई दिया तो तीनों उसके नीचे आराम करने लगे। पेड़ के पके आम तोड़ तोड़ कर वे मीठा मीठा रस चूसने लगे। बड़े भाई ने कहा, भाई, मुझे तो यही जगह पसंद है। आम के पेड़ से बढ़कर क्या हो सकता है? आम कच्चे होंगे तो हम अचार बनाएँगे और जब वे पक जाएँगे तो हम मीठे मीठे आम खाएँगे। कुछ आम हम बाद में खाने के लिए सुखा कर रख लेंगे। तो अब उन तीनों भाइयों में से जो बड़ा भाई है वो कहता है कि मुझे तो यही जगह पसंद है। आम के पेड़ से बढ़कर क्या हो सकता है भला? आम कच्चे होंगे तो हम अचार बनाएँगे और जब वे पक जाएँगे तो हम मीठे मीठे आम खाएँगे। कुछ आम हम बाद के खाने के लिए सुखा कर रख लेंगे। तो ये कहता है बड़ा भाई। पहले भाई ने आम के पेड़ के नीचे एक झोपड़ी बनाई और वह वहीं ठहर गया। तो जो पहला भाई था उसने तो आम के पेड़ के नीचे एक झोपड़ी बना ली और वो वहीं ठहर गया, लेकिन उसके भाई वहाँ नहीं ठहरे, वे आगे चल पड़े। तो देखो, तीन भाई की कहानी थी, उनमें से एक भाई ने तो उधर ही नीचे झोपड़ी बना ली आम के पेड़ के नीचे और उधर ही रहने लगा। लेकिन बाकी के जो दो भाई थे वो वहाँ पर नहीं ठहरे, वे आगे चल पड़े। चलते चलते उन्हें केले के कुछ पेड़ मिले। तभी आसमान से एक काला बादल गुजरा, टप टप पानी बरसने लगा। दोनों भाइयों ने केले का एक एक पत्ता काट लिया, उसके साए में उन पर पानी नहीं गिरा। तो केले का पत्ता आप लोगों को पता है ना कितना बड़ा होता है, तो उसी की मदद से उन लोगों के ऊपर पानी नहीं गिरा। जरा देर में बादल चला गया, बारिश रुक गई। दूसरे भाई ने कहा, बड़ी भूख लगी है। मुझे भी, तीसरे भाई ने कहा। तो उन दोनों भाइयों को बहुत जोर की भूख लगी थी। दोनों ने केले का एक पत्ता चीरा, उन्होंने एक एक टुकड़े पर खाना परोसा और दोनों ने भरपेट खाना खाया। इसके बाद एक एक केला भी खाया। तो देखिए, उन्होंने केले के पत्ते पर खाना भी खा लिया और केले के पेड़ से तोड़कर केला भी खा लिया। अब दूसरे भाई ने कहा, मैं तो यहीं घर बनाऊंगा, केले के पेड़ से अच्छा क्या होगा, बढ़िया केले खाने को मिलेगा, उनकी सब्जी बनाऊंगा, कुछ केले हम बेच देंगे, उनके पैसे से हम चावल खरीद लेंगे और केले के पत्ते भी काम आएंगे। तो दूसरे भाई की ये सलाह थी कि मैं तो केले के पेड़ के नीचे ही रहने वाला हूँ।
इसलिए दूसरे भाई ने वहीं अपनी झोपड़ी बना ली। लेकिन तीसरा भाई आगे बढ़ता चला गया। तो हमने देखा, पहला भाई ने आम के पेड़ के नीचे झोपड़ी बनाई, दूसरे भाई ने केले के पेड़ के नीचे झोपड़ी बनाई। लेकिन जो तीसरा भाई था, उनको दोनों में से कोई भी पेड़ पसंद नहीं आया तो वो आगे बढ़ता चला गया। चलते चलते उसे नारियल का एक पेड़ मिला। पेड़ बड़ा लंबा और पतला था। तीसरे भाई ने कहा, कैसी प्यास लगी है। टप, एक नारियल ज़मीन पर टपक पड़ा। तीसरे भाई ने अपना चाकू निकाला, खर खर। नारियल की जटाएँ साफ़ हो गईं। फिर उसने नारियल के छिलके में छोटा सा छेद किया और उसका ठंडा मीठा पानी पिया। नारियल के पेड़ की छोटी सी छाव। तीसरा भाई उसी छाव में बैठ गया और सोचने लगा, आम का पेड़ बहुत बढ़िया होता है और आम भी बड़ा अच्छा फल है। केले का पेड़ बड़े काम का होता है और केला भी खाने में अच्छा होता है। पेड़ नीम का भी अच्छा है, उसकी दातून बड़ी अच्छी रहती है। घर में कोई बीमार हो तो लोग नीम की टहनियाँ दरवाजे पर लटका देते हैं। मेरे पास नीम का पेड़ हो तो मैं उसकी टहनियाँ बेच सकता हूँ और पेड़ मुझे ठंडी छाह भी देगा। और अगर कहीं मेरे पास रबड़ का पेड़ होता तो मैं अपना चाकू निकालकर पेड़ की छाल में एक लंबा चीरा लगा देता। चीरे के तले में एक प्याला रख देता, पेड़ की दूधिया रस को मैं प्याले में भर लेता, रस को पकाकर मैं रबड़ बना लेता, रबड़ मैं बेच देता। रबड़ से लोग गुब्बारे, टायर और तरह तरह की चीज़ें बना लेते। अच्छे पेड़ों की क्या कमी है? नारियल के पेड़ की ही सोचो। नारियल की जटाओं को काटकर मैं मोटी डोरियाँ बना सकता हूँ और डोरियों से मैं मज़बूत चटाइयाँ भी बना सकता हूँ। रस्सियों और चटाइयों को मैं शहर के बाज़ार में बेच सकता हूँ। मैं नारियल का पानी पी सकता हूँ, मैं नारियल की गरी खा सकता हूँ और कुछ गरी सुखाकर मैं खोपरा भी तैयार कर सकता हूँ। खोपरे को पेर कर मैं गोले का तेल निकाल सकता हूँ। गोले का तेल साबुन और कितनी ही चीज़ों बनाने के लिए काम आता है। तो नारियल के छिलके को साफ़ करके कटोरे और प्याले बना सकता हूँ। ठीक तो है, मेरे लिए तो यही पेड़ सबसे अच्छा है। मैं तो इसी के नीचे घर बनाऊँगा। तो अब हमने देखा, तीसरे भाई को नारियल का पेड़ पसंद आया, क्योंकि अब वो नारियल के पेड़ से इतनी सारी चीज़ें कर सकता है। तो इसलिए तीसरे भाई ने नारियल के तले अपनी कुटिया बनाई और मज़े से रहने लगा। अब हमने पढ़ा, पहले भाई ने बनाई आम के नीचे अपनी कुटिया, दूसरे भाई ने केले के पेड़ के नीचे और तीसरे भाई को नारियल का पेड़ पसंद आ गया। तो तीनों भाइयों ने इन तीनों पेड़ों के नीचे अपना अपना घर बना लिया।
तुम्हारे लिए कौन सा पेड़ सबसे अच्छा है? तो लास्ट में स्टोरी के यही क्वेश्चन है कि सबसे अच्छा पेड़ कौन सा है आपके हिसाब से? तो ये आपको बताना है और ये आज की कहानी हमारी ख़त्म होती है। तो बच्चों, कैसी लगी आप लोगों को ये कहानी कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। इस कहानी का नाम है सबसे अच्छा पेड़। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching.